वेल्कम टू लर्निंग लोकस आज के वीडियो में हम सिख्यांगे एंड एंड बट के बीच डिफिरेंस दोनों के बीच क्या अंतर होता है डेफिनेटरी आप इसका हिंदी मिनिंग जानते हैं लेकिन इसका इंग्लिश में यूज करने में क्या धियां रखना परता है क्या ड करेंगे और प्र बाद में लर्न करें गे कि इनके बीच डिफिरेंटर्ट क्या है सो सिमिल्लेटरी की बात करते हैं तो दोनों ही कन्जक्शन्स हैं और कैसा कन्जक्शन्स? कोणौ ओटिनेटिंग कान्जक्शन्स की एकजामपलहेन दो pengपाती हैं को हमाईक कंजक्शन को का यूज करते हैं सिमिलर स्टेटमेंट्स को ज्वाइन करने के लिए कैसे स्टेटमेंट्स सिमिलर को ज्वाइन करने के लिए स्टेटमेंट्स में सेंटेंसेस सो सिमिलर टाइप के सेंटेंसेस होते हैं उन्हें ज्वाइन करने के लिए हम and का use करते हैं next side example मिलेगा और but का use करते हैं इससे भी sentences को join करने के लिए यूज करते हैं लेकिन कैसे जिनके बीच contrast होता है contrast का मत्व होता है विशमता विशमता होता है sentences के बीच में उनको जोडने के लिए हम but का यूज करते हैं अगर समता होगी तो and का और विशमता होगी तो but का यही difference है दोनों के use का and and but के use का moving to next slide यहाँ पे हम and के use के examples देख लेते हैं इसमें हमने learn किया कि and का use करते हैं similar statements को join करने के लिए तो देखिए जोड़क दिखाते हैं आपको I love to eat cake दूसरा statement है I love to eat ice cream इन दोनों ही statements similar हैं similar कि sense में है I love to eat शुरू में है जो दूसरा में भी I love to eat है अब दोनों का हमें connect करना है तो math जैसा ही I love to eat को अगर common लेते हैं तो I love to eat यहाँ आविया बचा क्या cake तो cake लिख दिया और फिर and का यूज करते हैं दोनों को जोड़ने के लिए और जो बचा हुआ उसे लिख दिया ice cream तो यहाँ पर and की सहायता से similar statements को connect कर दिया एक और एक्जाम पर वी शेल स्टॉप अट कोलकाता वी शेल स्टॉप अट फूडूचेरी वी शेल स्टॉप अट फूने तो similar statements को जोड़ना होता है जोड़ने के दो ही statements दो से अधिक में statements होते हैं जिसके के नीचे है अब वी शेल स्टॉप अट यह तीनों synthesis में common है वी शेल स्टॉप अट सो माल यह मैच्स के नुसर common अगर हो गया वी शेल स्टॉप अट तो बज़ता क्या है कोलकाता फिर पूडूचेरी और फिर पूने कोलकाता बद कमा फिर पूडूचेरी अन लास्ट में and से पूने को लिख दिया तो इस तरह से similar statements को जोड़ने के लिए हम यूज करते हैं and का similar statements कैसे हो सकते हैं example में दिख आपको pink color में जितने statements हैं similar दिख रहे हैं next but का so but का अगर uses की बात करते हैं तो हमने इसमें learn किया कि but जो होता है यह join करता है joins ऐसे sentences को जो contrast जिनके बीच contrast होता है मतलब और समानता होती है विशमता होती है so ओ ऐसे statements को join के लिए बढ़का करते हैं यह देखिए my dress looks great my dress is uncomfortable dress है जो अच्छा है अच्छा दिखता है अच्छा है लेगिन पहनने में क्या है uncomfortable है तो यहाँ पे dress देखने में अच्छा है और पहनने में uncomfortable यहाँ पे contrast हो गया अब दोनों को connect करते हैं तो ऐसे ही math जैसा ही my dress, my dress दोनों में common है तो क्या करेंगे my dress looks great आजेगा but जो बच्चा हुआ वहाँ पे but is uncomfortable connect हो गया ऐसे ही next one ram walked hard ram could not succeed ram कठिन परिश्रम किया ram सफल नहीं हुआ तो यहाँ पे दोनों में ही contrast है कठिन परिश्रम तो किया लेकिन सफल नहीं हुआ तो भी शमता है तो यहाँ पे ram common हो गया ram फिर worked hard but could not succeed तो यहाँ पे आपने देख लिया कि यह होगे but का use तो इस तरह से हमने learn किया and का और but का use हमने learn कर लिया है thank you very much